प्रवाइब लेकिन मैं भूजपूरी में आई आई भी और मैंने बहुत सारे बच्चों गी मतलब शुरुवारत हमारी हुई मनोस्तिवारी रवी सबकी माँ बनी और माँ क्या होती है वो चाहे लंदन की माँ हो या इंडिया की माँ या किसी गाओं की मा है मा एक बनियाद होती है मा ही है जो पता लगता है कि हम क्या है तो इस फिल्म में जो इनका टाइटिल है ललनवा जुगजू जी को ललनवा पहला शब्स शाहिद ये मां की आत्मा कहीं होता है कि मेरा बच्चा जुग-जुग जी है तो इससे पता चल गया कि हमारी फिल्म क्या है इसकी बुनियाद ही जो इतनी खुब्सूरत है इतनी मजबूत है और इतना संस्कारी है कि फिल्म के बारे मैं और क्या कह सकते है इससी तरुप से अच्छी फिल्म होगी हाँ दिलीब जी से हमारी मुलाकात बहुत दिनों के बाद हुए हम एक दूसरे को बहुत अच्छी तरह जानते हैं और हमारा सौब भाग्य है कि हम लोग इस फिल्म में उनका आगमन हुआ और उनका अशिरवाद मिला क्या ताइटिल को लेके महुद अच्छा सोसता हूं मैं कई बार मेरी ये बहस होती है लोगों से कि आप लोग हिंदी की पुराने फिल्मों के टाइटिल क्यों रखते हैं क्या बोजपुरी टाइटिलों की कमी हो गई है क्या प्राब्लम है लोग घिसे पिटे तोर पर जो हिंदी फिल्में हैं उनके टाइटिल ले बैठती हुई कहानी है इसकी बाकी तो बहुत ज्यादा खुलासा मैं नहीं कर पाऊंगा राकेश जी बताएंगे बेतर लेकिन एक बेटे और बाप के संबंधों पर आधारित पुरी कहानी है और निर्देशक महुदर जो है हमारे बहुत हिट सीरियल बनाए है घर पहुंचा लिवादत देवी मया मैं देखता ता उसमें मेरा और बिमोगपकल।मोड़ी चल्ला था इंक यह चला था कुश भाजी था कि बंबई में 10 साल होगे, उसका एक छोटा ता कारण था कारण यह था कि जो डिटायरमेंट का समय है, 50 साल की उम्र में मैं मॉम्मे आया, जब कि लोग 20 समय समय बहुत लोग चले जाते हैं और आने का सःवा बोलते हैं कि यार 22-23 साल के उम्र में मॉम्मे आना चाहिए, लेकिन मैं 50 साल के उबन में आया क्योंकि जो पारिवारिक जिम्मेदारियां थी बच्चों को पढ़ाना लिखाना सेटल करना वो करने के बाद आया और 10 साल मैं सभी मुम्मा देवी ने मुझे या रखा और मैं आप लोगों की दूआ से अच्छा काम कर रहा हूँ तो इसलिए मुझे लगा कि यह लेकना चाहिए कि अभिने के लिए या काम करने के लिए उम्र कोई बाधा नहीं है आज मुझे भी सीनियर लोग बहुत अच्छा अच्छा काम कर रहे हैं जिनके उम्र जादा हो गई है अंबिजी को सबसे अच्छी तरह देखता हूं मैं क्या भाग ये लेकि और क्या कर्म लेकि वह आदमी पैदा हुआ है अभी उनके रायम शो का एक वीडियो देख रहा था क्या उर्जा दिखाई देती है 75 साल के उम्र में आदमी क्या काम कर रहा है तो मैं यह आने वाले लोगों को बताना चाह रहा था जो बहुत जल्दी हि कंबई में मुझे हुए बद्दित का कहने का यही तात्परे था और आगे भी काम करता रहूं आप लोग यह आशिरवाद दें धन्यवाद